So hi everyone, welcome back to my channel Sur Designing. और आज मैं आपके लिए ऐसा डिज़ाइन लेके आई हूँ जो कि आप कम कपड़े में भी इजीली बना सकते हैं। जी हाँ, ये है one-sided jecket वाली डिज़ाइन जिसको हम कप, कम कपड़े में बहुत अच्छी तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। क्या होता है ना, बहुत सी बार हमारे पास इतना फैब्रिक नहीं होता है कि हम लॉन्ग स्लीव्स भी बना लें। सो ये डिज़ाइन मैंने इस तरीके से बनाई है कि बहुत कम कपड़े में आप अच्छे से तरीके से बना सकते हो। और साड़ी में यूँ भी जनरली एक साइड का पैटर्न शो नहीं होता है, सो आप तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही ईजी तरीके से मैं आपको पूरा ड्रेसअप बताने वाली हूँ कि कैसे मैंने क्रिएट करा। तो सबसे पहले ये हमारा blouse का फैब्रिक है जो कि इस तरीके का है कि ये डिज़ाइन आप फ्रंट में भी डाल सकते हो, बैक में भी डाल सकते हो। तो मैंने इसको इस तरीके से यूटिलाइज़ करा है कि ये मेरे फ्रंट साइड आए और ये स्लीव्स की डिज़ाइन है। तो आइए मैं आपको पूरा पैटर्न शो करती हूँ। तो इसके लिए हमने जो लाइनिंग लिया है वो एक मीटर लेना है क्योंकि हमें आगे भी इसमें डिज़ाइन डालनी है इसलिए। तो सबसे पहले हम बैक और फ्रंट दोनों की सिंपल वे में कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं प्रिंसेस टक्स बना रही हूँ। जब भी मुझे कोई पैटर्न वाला blouse बनाना होता है जिसमें मेरा कपड़ा ज़्यादा लगेगा तो सबसे पहले मैं क्या करती हूँ कि उस blouse को पूरा पीस कट में कट कर रही हूँ। It means जितना हो सकता है डिज़ाइनिंग ऐसी डालती हूँ कि मैं कटिंग कटिंग होके निकल जाए, ताकि टुकड़े में जब कटिंग हो जाती है ना तो वो टुकड़े हम कहीं भी, भी कहीं भी रख के कटिंग कर सकते हैं। तो मैंने फ्रंट को प्रिंसेस टक्स बनाया है और बैक को भी इस तरीके से कट करूँगी कि उसमें दूसरे तरीके के डिज़ाइन डालकर, ताकि हमको ये कपड़ा और ज़्यादा से ज़्यादा मिल सके और हम कुछ भी पैटर्न वगैरह दें तो उसमें ईजिली बन सके। तो ये जो बैक पार्ट है उसको भी मैंने सेंटर से कट करके पीस कट कर दिया है। तो मैं इसको इधर इस तरीके से रखा है कि ईजिली वो कट हो सके। उसके बाद आप देख सकते हैं कि फ्रंट में भी मैंने प्रिंसेस कट कर दिया है, तो इसको कट करके मैंने अलग कर दिया है ताकि ये मेरा जहाँ से चाहूँ वहाँ से निकल सकता है। सो यहाँ पे मैंने दोनों पार्ट को कट करके और गला पट्टी कट कर ली है और आप चाहो तो इसमें कुछ और भी बना सकते हो। मैंने इसमें सिंपल राउंड नेक रखा है, आप चाहो तो बॉट नेक में भी बना सकते हो। तो बैक में भी मैंने यहाँ पर जो सेंटर से मैंने यहाँ पर टेजल्स लगाए हैं, आप चाहो तो पोटली बटन्स वगैरह भी लगा सकते हो या डायरेक्टली बैक चेन का भी कर सकते हो, बट ये ईजिली फ्रंट चेन का फ्रंट हुकाई का भी बेटर रहता है। तो सबसे पहले हम बैक में डिज़ाइन डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने कॉन्ट्रास्ट कपड़ा लिया है, आप चाहो तो गोल्डन भी ले सकते हो। तो इस तरीके से तीन बाय तीन के मैंने टेजल्स बनाकर ऐसे फोल्ड कर लिया और इसमें मैं वन बाय वन अटैच करूँगी। ये डिज़ाइंस आप स्लीव्स में भी बनाना चाहो तो इस तरीके से ही पार्टीशन कर कर उसमें टेजल्स बीच में लगाने होते हैं, जो कि इजी तरीके से आप लगा सकते हो। आप चाहो तो इस पर इंटरलॉक भी कर सकते हो और latest design के लिए आप मेरे इंस्टाग्राम पेज पे भी मुझे फॉलो कर सकते हो, वहाँ डेली मैं अपडेट करती हूँ। तो इस तरीके से हमने एक पार्ट पर इसको अटैच कर दिया है और दूसरे पार्ट को लेकर इस पर हम अटैच कर देंगे और जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा था उसको हम यहाँ से कट कर देंगे ताकि हमारा blouse बहुत फिनिशिंग से आए। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हमारा इतना तो कम कपड़े में बनता ही नहीं, तो मैं इसीलिए आपको बता रही हूँ कि मैं सारे जो पैटर्न रहते हैं ना उसको पीस कट में कट करती हूँ ताकि मेरे क्या होता है बहुत ज़्यादा कपड़ा बच जाता है, जो कि डिज़ाइनिंग के लिए बहुत हेल्पफुल रहता है, क्योंकि बहुत सारी डिज़ाइन ऐसी होती है जिनमें हमें कपड़ा ज़्यादा रहता है लगता है। तो ये इस तरीके से हम यहाँ पे बटन्स भी लगा सकते हो और मैंने यहाँ पर मोती लगाकर इस डिज़ाइन को कंप्लीट करा था। तो टक्स लेके हमने ये पट्टी लगाकर हमारा फ्रंट बैक पार्ट को पूरा कंप्लीट कर दिया है। अब फ्रंट पार्ट की कैसे कटिंग करना है, स्टिचिंग करना है, वो मैं आपको बहुत ईजी तरीके से बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले हमारा बैक पार्ट डन हो चुका है। अब जो हमारा फ्रंट पार्ट है उसमें हमने लगाई पट्टी।
जनरली लोग क्या करते हैं कि ये पट्टी ऊपर से लगाते हैं, जिसके कारण हमें बहुत चुभती है। तो मैं आज आपको बताऊँगी कि आपको ये पट्टी गुम में कैसे स्टिच करनी है और प्रिंसेस टक्स को आपको किस तरीके से बेटर तरीके से स्टिच करना है। तो यहाँ पर मैंने तीन चीज़ का यूज़ करा है। तो सबसे पहले हम प्रिंसेस टक्स को ऐड करेंगे। तो कुछ इस तरीके से हमें बिल्कुल भी नहीं खींचना है, क्योंकि खींचने पे झोल आ जाएगा। तो इसलिए हमें बिल्कुल आसान तरीके से आधा आधा इंच की सिलाई लेके इसको स्टिच करना है। अब गला पट्टी जो लगानी है ना, तो सीधे पे हमने इस जो लेस को है ना, इसको उल्टा रखा है, ताकि जब हम इसको पलटेंगे तो सीधा वाला पोर्शन बाहर आ जाएगा। और उसके ऊपर हमने गला पट्टी रखकर इसको स्टिच करा है। गला पट्टी को हमने एक साइड से फोल्ड कर लिया था और उसको हमने उल्टा रखा था अपने मेन कपड़े पे, ताकि वो भी जब अंदर जाएगी तो सीधा वाला पोर्शन बाहर आ जाएगा। तो इस तरीके से हमने दोनों पार्ट को रेडी कर लिया है। बैक और फ्रंट दोनों हमारे कम्प्लीटली स्टिच हो चुके हैं। और बहुत सिंपल तरीके से हमने यहाँ पर इतना तो हमने वैसे ही करा है जैसे कि हम बेसिक डिज़ाइन में करते हैं। अब हमें जो यहाँ पे फ्रंट पार्ट कट करना है, it means jacket का साइड वाला पोर्शन। आप चाहो तो दोनों साइड भी बना सकते हो, बट इतना फैब्रिक नहीं होता है कि हम दोनों साइड बनाएं, इसलिए हमने एक ही साइड इसमें इंसर्ट करा है। और आप चाहो तो लॉन्ग भी बना सकते हो, शॉर्ट भी बना सकते हो और साइड वाला पैटर्न में भी इसको बना सकते हो, जो कि मैंने स्ट्रेट बनाया है। आप उसका कोई शेप भी चेंज कर सकते हो। तो कैसे क्या करना है मैं आपको पूरा बताऊंगी। तो सबसे पहले हमारा जो मेन पोर्शन है, जिस साइड हमें जैकेट रखना है, राइट और लेफ्ट का ज़रूर आप ध्यान रखें, तो वही पार्ट रख के आपको कट करना है। तो यहाँ पर जो हम जैकेट ले रहे हैं वो राइट हैंड साइड लेना है। तो यहाँ पर हम सेम ऐसे कैसा पेपर पे कट करेंगे। अब यहाँ पे देखिए, गला आपको जो रखना है वो तीन इंच का रखना है, क्योंकि पाँच इंच बहुत ज़्यादा डीप हो जाएगा। तो इस तरीके से एज it is हमने बनने के बाद इस पोर्शन को पेपर पे कर रख कर कट करा है। ध्यान रहे, बनने से पहले अगर आप कट करेंगे तो बहुत एक्स्ट्रा कपड़ा लगेगा, इसलिए पूरा गले पूरा रेडी करने के बाद इसको रखिएगा। मेरे पास कपड़ा ज़्यादा था इसलिए मैंने इसको जैकेट की लेंथ को थोड़ा सा ज़्यादा कर लिया। आप चाहो तो एज it is भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास जो ये बैक पोर्शन का था ना कपड़ा, इसको मैंने फ्रंट में लुक क्रिएट करने के लिए फ्रंट साइड यूज़ करा है, जिसको मैंने बिल्कुल चिपका के अल्टर कर लिया। आप जिस तरीके से हमने गले पट्टी पे लेस लगाई थी ना अल्टर करके, सेम उसी तरीके से हमें इस पर भी लेस लगानी है। नीचे के पोर्शन पे मैं सीधी ही कपड़ा कपड़ा लगा दूंगी, क्योंकि वहाँ पर अगर आपके पास उरेब कपड़ा नहीं भी होगा तो भी चलेगा। तो यह गला पट्टी को मैंने सेम कट करा है, बट अदर पट्टी मैंने स्ट्रेट ही ली है। तो इस तरीके से बारीक बारीक कट लगाकर हम इसको अल्टर कर लेंगे। और ध्यान रखना है आपको कि बहुत फिनिशिंग से इस काम को करना है। और मैंने यहाँ पर इसमें बिल्कुल भी कैनवास का यूज़ नहीं करा है, क्योंकि ये ऑलरेडी अच्छा खासा थिक था। अगर आप कोई पतले कपड़े में बनाते हो तो आपको कैनवास यूज़ करना ज़रूरी है, जिससे कि ये बिल्कुल भी झोल नहीं आएगा इसमें। तो इस तरीके से हमने बिल्कुल फिनिशिंग से इस पार्ट को रेडी कर लिया है। अब इसको आपको फ्रंट पार्ट पे बैक पार्ट पे कैसे अटैच करना है मैं बताती हूँ। तो सबसे पहले जिस साइड हमें अटैच करना है, it means right side में इस पार्ट को हम जोड़ देंगे। शोल्डर दोनों के बरोबर होने चाहिए। तो इस तरीके से इसको जॉइंट करने के बाद अब हमारे पीछे के पार्ट पर हम इस पूरे पार्ट को जॉइंट कर लेंगे। तो इस तरीके से इसको रखने के बाद हम जॉइंट कर लेंगे। देखिए, जॉइंट करने के बाद तो इसको स्टिच करना बहुत ज़्यादा ईजी है।
अब आपको कहाँ पर दिक्कत आएगी जब इस पूरे पार्ट को हमें नीचे से फिटिंग लगानी होगी। तो उसमें भी मैं आपको बता दूँ कि ये हमारा पोर्शन रेडी है। उसके बाद हमने इसको कम्प्लीटली आर्म होल वगैरह सब व्यवस्थित कट कर लिया है और उसके बाद हमें यहाँ पर स्लीव्स की कटिंग करनी है। देखिए थोड़ा सा लॉन्ग पैटर्न देने से इसका लुक और ज़्यादा अट्रैक्टिव हो गया है। तो अब स्लीव्स अटैच करने के बाद यहाँ पर हम नीचे कमर पट्टी लगाकर एक साइड से गुम फिटिंग लगा देंगे। तो उसके बाद हमें स्लीव्स कट कैसे करना है, जनरली यहाँ पर मैंने पफ स्लीव्स बनाई है। सो, सबसे पहले हमने कपड़े को फोर फोल्ड करा है। फिर यहाँ पर हमारी जो नॉर्मल हम स्लीव्स की कटिंग करते हैं सेम एज it is करेंगे। लंबाई लिए ग्यारह इंच की, चौड़ाई हमारी लिए यहाँ पर मैंने जो आठ इंच या नौ इंच जितनी आपको लगती है, इसमें कुछ भी आपको चौड़ाई नहीं बढ़ाना है, नहीं तो ऊपर से नहीं नीचे से। तो उसके बाद यहाँ पर जो चार इंच की मार्किंग करते हैं तो ये करने के बाद एक सिंपल स्लीव्स की मार्किंग करनी है हमें। और गोलाई में भी मैंने नीचे की गोलाई में कुछ भी नहीं बढ़ाया सिवाय गुंजाइश के। पफ्स देने के लिए यहाँ पर मैंने चार से पाँच इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लिया और उसको जहाँ पे चार इंच की मार्क करी थी ना वहाँ पर हमने मिला दिया है। तो इस तरीके से मैंने ये ट्रेंडिंग जो स्लीव्स अभी चल रही है पफ स्लीव्स उसकी कटिंग करी है, जो कि है ना आ, मतलब थिक कपड़े में बहुत अच्छी लगती है, जैसे टिश्यू का है, टापेटा का है, तो इसमें बहुत अच्छा बाउंस आता है इन कपड़ों में। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सिंपल वे में बहुत अच्छा है ये डिज़ाइन। इसमें साइड से एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं लगता है, इस वजह से ये बहुत कम कपड़े में कटिंग हो जाती है। तो ये मैंने स्लीव्स का पैटर्न कट कर लिया है। इसमें हम ऊपर की साइड गैदर्स ले लेंगे। अगर आपको नीचे भी गैदर्स लेना हो तो आपको नीचे की गोलाई थोड़ी सी ज़्यादा कट करनी होगी और नीचे आप चाहो तो इसमें बेल्ट या पट्टी कुछ भी ऐड कर सकते हो। तो मेरे पास जो एक्स्ट्रा लेस थी वो मैंने कंप्लीट कर कर इस इस वाली स्लीव्स को कंप्लीट कर लिया था। तो देखिए ये सल मैंने ले लिए है, यहाँ पर नॉर्मल नॉर्मली सल लिए, बहुत ज़्यादा चौड़े या बहुत ज़्यादा बड़े सल नहीं लिए हैं। तो इस तरीके से मैंने यहाँ स्लीव्स अटैच करके इसके पैटर्न को रेडी कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर आई पट्टी हुक पट्टी रेडी कर ली है, गुम सिलाई भी लगा ली। हम नीचे कमर पट्टी लगाकर इसको डन कर लेंगे। कमर पट्टी जनरली जब हम लगाते हैं तो बहुत सी बार हमारे इसमें फिनिशिंग नहीं आती है। आप जब भी कमर पट्टी लगाओ तो उसको थोड़ा सा ढीला दे के लगाना चाहिए, बहुत ज़्यादा टाइट खींच के अगर आप कमर पट्टी लगाएंगे तो आपकी कमर पट्टी नहीं लगेगी। इसलिए आपको कमर पट्टी लगाने में ध्यान रखना है कि आपको बिल्कुल हल्के हाथ से लगाना है। और कमर पट्टी में एक सिलाई लगाने के बाद दूसरी बार उस पर एक प्रेस सिलाई लगा देती हूँ, ताकि जब मैं उसको एक और बार फोल्ड करूँ ना तो वो बहुत ईजी तरीके से फोल्ड हो जाती है। तो इस तरीके से हमने कमर पट्टी लगा दी और कमर पट्टी हमेशा सीधे कपड़े में ही लगाना है आपको, और चौड़ा मोड़ना है तो जिस वजह से उसका लुक बहुत अच्छा आता है। और उसके बाद इस पर हम तुरपाई करके एडजस्ट कर लेंगे। तो यहाँ हमारी फिटिंग लग चुकी। फिटिंग लगाने के लिए जो नॉर्मल हम blouse में जैसे लगाते हैं वैसे लगाएंगे। तो सेंटर से मैंने मार्किंग कर ली दोनों तरफ और मैं फिटिंग लगा दूंगी। अभी ध्यान रखना है कि नीचे की तरफ मैंने कुछ भी फिटिंग नहीं लगाई, सिर्फ साइड से फिटिंग लगाई है। अभी जो हमारा नीचे का पोर्शन है ना, इसको कैसे आपको स्टिच करना है मैं बताती हूँ। तो सबसे पहले हमने जहाँ तक सिलाई लगाई वहाँ पर इसको हम कट कर लेंगे। तो ये कंप्लीट होने के बाद इसको हमें चाक की तरह मोड़ना है, जैसे कि हम सूट में मोड़ते हैं। तो इस तरीके से हम इसको फोल्ड कर लेंगे।
तो और इसके बाद हमें इसके ऊपर लगानी है लेस, जो कि बहुत इजी तरीके से मैं आपको बताने वाली हूँ। तो इतना जो पोर्शन है ना, इसको इस तरीके से आपको फोल्ड कर लेना है और पूरा यहाँ पर हम इस पर तुरपाई करेंगे तो इससे लुक इसका बहुत अच्छा आएगा और रेडीमेड लुक क्रिएट करेगा। तो आपको इस तरीके से इसको कंप्लीट करना है। नीचे चाहो तो आप इस पर टेजल्स वगैरह भी लगा सकते हो। तो यहाँ पर मैंने वैसे ही उल्टी लेस लगाई और इसके बाद इसको इस तरीके से फोल्ड करना है, जिससे ये बिल्कुल भी इसके जो रैशेस वगैरह है ना वो नहीं निकलेंगे और बहुत फिनिशिंग से ये blouse बनेगा। तो आपको इस तरीके से इसको फोल्ड भी कर लेना है। फोल्ड कंप्लीट करने के बाद इसको हम पूरा तुरपाई करके कंप्लीट कर देंगे। आई होप गाइज आपको ये डिज़ाइंस अच्छी लगी हो। और जनरली क्या होता है, हमारे पास बहुत ही कम कपड़ा होता है, तो बहुत कम कपड़े में आप ये डिज़ाइन ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप चाहो तो सेम जैसा मैंने राइट साइड ये पैटर्न दिया, आप चाहो तो लेफ़्ट साइड भी ये पैटर्न दे सकते हो, आप चाहो तो अलग तरीके से भी इसको बना सकते हो। तो डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना। और भी latest design के लिए आप मेरे यूट्यूब चैनल पर ज़रूर मुझे फॉलो करना, वहाँ पर मैं डेली अपडेट डालती हूँ। और आप लेटेस्ट में और नया क्या सीखना चाहते हो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, ताकि ईजी तरीके से मैं आपको और भी बहुत सारी चीज़ें बता सकूँ गाइज़। और होपफुली आपको ये डिज़ाइन पैटर्न बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। तो आप अपना पिक्चर ज़रूर मेरे साथ शेयर करना। फॉर मोर डिटेल्स आप मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो नीचे मैंने टेजल्स लगा ली है, मोती लगाकर यहाँ पर मैंने ये टेजल्स लगा दिए। आप इसकी जगह कुछ और भी चाहो तो लगा सकते हो। साड़ी मुझे इंस्टा के पेज से ही रिसीव हुई थी, इसके बहुत सारे कलर ऑप्शंस अवेलेबल है, तो आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। और पीछे वाला लुक भी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा क्योंकि सिंपल वे में मैंने बहुत ही अच्छा क्रिएट करा है। So guys go and check out और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। Thank you guys.